इस वीडियो में हम लोग DAV class 7 का Science पढ़ने वाले हैं, जिसमें कि आज हम लोग चैप्टर 17 को स्टार्ट करेंगे। इस चैप्टर का टाइटल है Electric Current and its effect. Chapter काफ़ी लंबा है, इसीलिए इसको हम लोग तीन पार्ट्स में कंप्लीट कर लेंगे। ये पहला पार्ट है और ये चैप्टर अगर आपके सिलेबस में है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसका अगला पार्ट्स भी हम बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। आपके क्लास के किसी भी सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ने के लिए आपको यूट्यूब पे कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको इस चैनल के PLAYLIST में जाना है, वहाँ पे आपको सभी वीडियोज़ मिल जाएंगे जो भी आपके सिलेबस में है। अगर आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिएगा, ताकि नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचता रहे। इस चैप्टर में सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे कि आखिर इस चैप्टर में पढ़ना क्या है हमें। उसके बाद हमारा मेन टॉपिक होगा heating effect of Electric Current. Electric Current के कारण ना हीटिंग हो पाता है और उसी के बारे में डिटेल में हमें यहाँ पे पढ़ना है। इस हीटिंग इफेक्ट का एडवांटेजेस क्या क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या क्या है, वो भी हम लोग देखेंगे और इलेक्ट्रिक फ्यूजेस के बारे में हम लोग फिर पढ़ेंगे। उसके बाद हमारा अगला मेन टॉपिक होगा magnetic effect of current. Current के कारण मैग्नेटिक इफेक्ट भी हमें देखने को मिलता है, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और उसी टॉपिक के अंदर में इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के बारे में हमें पढ़ना है। प्रैक्टिकल यूसेज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेट्स क्या क्या है वो हम लोग देखेंगे। और सबसे लास्ट में हम लोग देखेंगे कि इलेक्ट्रिक बेल क्या होता है और ये काम कैसे करता है। इस चैप्टर के स्टार्टिंग में ही एनर्जी के बारे में बात किया गया है। एनर्जी के बारे में हम क्लास 6 में अच्छे से पढ़ाए थे कि एनर्जी होता क्या है। इसको शॉर्ट में एक बार समझा देते हैं। एनर्जी का डेफिनेशन होता है energy is the capacity to do work. अगर हम लोग किसी चीज़ से वर्क कर पा रहे हैं तो उस चीज़ को, उस फिजिकल क्वांटिटी को हम लोग एनर्जी बोलेंगे। अगर हम लोग कुछ भी काम कर पाते हैं ना तो उसके पीछे होता क्या है, उसके पीछे रीज़न क्या होता है। हमारे बॉडी के अंदर एनर्जी होता है तभी तो हम लोग काम कर पाते हैं। अब Science के टर्म्स में काम का मतलब क्या है, अगर हम लोग किसी ऑब्जेक्ट को, किसी ऑब्जेक्ट में अगर हम लोग मोशन ला देते हैं, उसका पोजीशन में चेंज ला देते हैं एनर्जी अप्लाई करके, तो हम लोग बोलेंगे कि वहाँ पे वर्क हुआ। अब यहाँ पे बहुत सारे एनर्जी फॉर्म्स का बात किया गया है। हम लोग ये भी क्लास 6 में पढ़े थे कि एनर्जी जो होता है ना अलग-अलग फॉर्म्स में हमारे आसपास अवेलेबल होता है और हम लोग अपने यूज़ के हिसाब से एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो एनर्जी कौन-कौन सा होता है, डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जी कौन-कौन सा है, वही यहाँ पे बताया गया है। पहला है हीट एनर्जी, दूसरा है light energy, sound energy, mechanical energy, magnetic energy and electrical energy. और इसी इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बारे में डिटेल में इस चैप्टर में हमें पढ़ना है। यहाँ पे बताया गया है we also know that these different forms of energy can be transferred from one form to another. हम लोग ये भी क्लास 6 में पढ़े थे कि हम लोग एनर्जी का फॉर्म्स को कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर हम लोग चाहें कि मैकेनिकल एनर्जी से हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी बना लें तो हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी, इसी तरीके से हम लोग चाहे किसी भी दो एनर्जी फॉर्म में कन्वर्जन कर सकते हैं।
अगर हम लोग चाहें मैग्नेटिक एनर्जी से साउंड एनर्जी प्रोड्यूस कर ले तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। हमारे जो ईयरफोन्स होता है, स्पीकर्स होता है, उसमें तो यही होता है ना, मैग्नेटिक एनर्जी से साउंड एनर्जी में कन्वर्जन होता है। Out of these electricity is now perhaps the most widely used and indispensable form of energy. जितना भी एनर्जी का फॉर्म हम लोग यहाँ पे देखें उसमें से सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला, सबसे ज़्यादा यूज़फुल हमारे लिए जो एनर्जी है वो है इलेक्ट्रिकल एनर्जी। इलेक्ट्रिसिटी सबसे ज़्यादा हम लोग इस्तेमाल करते हैं। हम लोग को कोई और भी एनर्जी चाहिए ना, अगर हमें हीट एनर्जी भी चाहिए या लाइट एनर्जी, साउंड एनर्जी कुछ भी चाहिए तो उसको पाने के लिए हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी का ही यूज़ करते हैं। कैसे, हम लोग इसका एग्जाम्पल बहुत सारा आगे देखेंगे। आपको याद होगा कि क्लास सिक्स में हम लोग बैटरी या एक इलेक्ट्रिक सेल के बारे में पढ़े थे और इसका काम क्या होता है, ये एक सोर्स ऑफ Electric Current होता है, यानी कि उससे हम लोग Electric Current ले सकते हैं। और इसमें Electric Current आता कहाँ से है, बैटरी में ना केमिकल एनर्जी स्टोर्ड होता है जो कि हमें जो कि हमें आउटपुट देता है। इसी केमिकल एनर्जी के कारण हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी आउटपुट में मिलता है और उस बैटरी या उस इलेक्ट्रिक सेल के कारण हम लोग भी हम लोग कोई भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस को रन करवा सकते हैं। We now use many electrical appliances in our day to day life where we find electrical energy getting converted into heat, chemical, light, sound और मैग्नेटिक एनर्जी। हम लोग अपने डेली लाइफ में बहुत सारे इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस का यूज़ करते हैं, बहुत सारे डिवाइसेस का यूज़ करते हैं जो कि बिजली से चलता है और उसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है ना वो कन्वर्ट होके या तो हीट एनर्जी बनता है, या तो केमिकल एनर्जी, या तो लाइट एनर्जी, या तो साउंड एनर्जी या मैग्नेटिक एनर्जी। और हम लोग जो डिवाइस यूज़ करते हैं ना उसी के हिसाब से ये कन्वर्जन होता है। एक्टिविटी नंबर वन में बहुत सारे इलेक्ट्रिक अप्लाइंसेस का नाम दिया गया है और उसका क्या-क्या यूज़ हम लोग अपने डेली लाइफ में करते हैं और उसमें कौन सा एनर्जी किस एनर्जी में कन्वर्ट होता है, सभी को हमें यहाँ पे फिल आउट करना था। तो इसको हम समझा देते हैं, पहले से इसको हम भर लिए हैं। इसको जब आप समझ लोगे तो आपको एक आइडिया आ जाएगा कि एनर्जी का कन्वर्जन कैसे कैसे होता है। सबसे पहले है इलेक्ट्रिक आयरन। आयरन का काम क्या होता है कि हम लोग कपड़ों का जो रिंकल्स होता है, कपड़ा जो मुराया हुआ रहता है, उसको सीधा करते हैं। और इसमें कौन से एनर्जी का कन्वर्जन किस एनर्जी के रूप में होता है, हम लोग आयरन को देते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी और ये कन्वर्ट हो जाता है हीट एनर्जी में, तभी तो आयरन गर्म हो जाता है ना। उसी तरीके से रूम ब्लोअर, रूम ब्लोअर का काम होता है कि ठंडा के दिन में रूम ब्लोअर अगर हम लोग लगा देंगे तो रूम गर्म हो जाएगा। तो ये क्या करता है, रूम हीटिंग इसका काम होता है और इसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होता है हीट एनर्जी में और साथ ही साथ मैकेनिकल एनर्जी में भी इसका कन्वर्जन होता है। मैकेनिकल एनर्जी कहाँ पे कन्वर्ट होता है, इस ब्लोअर में एक मोटर लगा होता है जो कि घूमता है और अगर कोई भी ऑब्जेक्ट घूम रहा है तो वहाँ पे, या अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो वहाँ पे हम लोग बोलेंगे कि उसमें मैकेनिकल एनर्जी है।
तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एनर्जी दो एनर्जी में कन्वर्ट हुआ, heat energy mainly heat energy में ही कन्वर्ट होता है, इसीलिए हम मैकेनिकल एनर्जी यहाँ पे नहीं लिखे हैं, और प्लस मैकेनिकल एनर्जी। उसके बाद अगला डिवाइस है हेयर ड्रायर। इसका काम होता है कि बाल को सुखाना, और इसमें भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है ना वो कन्वर्ट होके हीट एनर्जी बनता है। जैसे ब्लोअर है वैसे ही हेयर ड्रायर भी है। उसके बाद इलेक्ट्रिक स्टोव, बिजली से चलने वाला जो चूल्हा होता है उसमें क्या होता है, उसमें कुकिंग होता है और उसमें भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी ना हीट एनर्जी में कन्वर्ट होता है, तभी तो खाना बन जाता है ना। हॉट प्लेट को भी हम लोग कुकिंग के लिए ही यूज़ करते हैं और इसमें भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट होता है। उसके बाद इलेक्ट्रिक फ़ैन में क्या होता है, इसको हम लोग कूलिंग के लिए यूज़ करते हैं और इसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है। मैकेनिकल क्यों? क्योंकि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है या घूम रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे कि उसमें मैकेनिकल एनर्जी है। क्लास सिक्स में हम पढ़ाए थे। उसके बाद ये है इलेक्ट्रिक बल्ब। इलेक्ट्रिक बल्ब का काम क्या होता है, लाइटिंग के लिए हम लोग यूज़ करते हैं और इसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होके हीट एनर्जी में कन्वर्ट होता है और लाइट एनर्जी में कन्वर्ट होता है। अगर आप 100 वाट वाला जो पुराना बल्ब होता था, जो लाल कलर पीला कलर का जलता था, उसमें हीट एनर्जी भी बनता था, लेकिन आजकल का जो बल्ब होता है उसमें हीट एनर्जी ना के बराबर बनता है, सिर्फ लाइट एनर्जी में इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद है इलेक्ट्रोमैग्नेट। इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं इलेक्ट्रिक बेल्स में, सबसे अंतिम टॉपिक है हमारा इस चैप्टर का, और स्पीकर्स में। और यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होता है मैग्नेटिक और साउंड एनर्जी में। सबसे अंतिम डिवाइस है इलेक्ट्रिक बेल। इसका काम होता है साउंड प्रोड्यूस करना और इसमें इलेक्ट्रिक एनर्जी कन्वर्ट होता है साउंड एनर्जी में। तो ये सब कुछ एनर्जी का कन्वर्जन है जो कि हम लोग अपने आसपास के डिवाइसेस में देखते हैं। We thus realize that energy changes involving electricity play an important role in our day-to-day life. अभी जितना भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस हम लोग देखे उसमें एक चीज़ कॉमन था, आप लोग ध्यान से देखें क्या, आप लोग ध्यान से वीडियो देखिएगा नहीं तो सब आउट ऑफ रेंज चले जाएगा। जितना भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस हम लोग देखे उसमें एक चीज़ कॉमन ये था कि सभी को इनपुट में इलेक्ट्रिकल एनर्जी ही चाहिए था। आउटपुट में भले ही वो कोई भी एनर्जी दे, लेकिन इनपुट उनका इलेक्ट्रिकल एनर्जी ही था। सभी में इलेक्ट्रिसिटी इन्वॉल्व था, इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी जो है ना हमारे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और ये हमारे लिए इतना ज़रूरी बन गया है कि इसके बिना हमारा डेली लाइफ गुजरना बहुत इम्पॉसिबल है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। अगर इलेक्ट्रिसिटी हमारे लाइफ से हटा दिया जाए तो कुछ नहीं बचेगा, 50% हमारा लाइफ ख़त्म ही हो जाएगा ऐसे। क्लास सिक्स में हम लोग कुछ कॉमन इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स के बारे में पढ़े थे, जैसे कि कनेक्टिंग वायर क्या होता है, स्विच क्या होता है, रजिस्टर क्या होता है, बल्ब क्या होता है, इन सब का काम क्या है और सबको कनेक्ट कैसे किया जाता है। बेसिक जितना कुछ था हमने क्लास सिक्स में पढ़ा था। और हमने वहाँ पे ये भी देखा था कि सभी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस के लिए एक एक इलेक्ट्रिकल सिंबल्स होता है। अगर हम लोग सर्किट डायग्राम ड्रॉ करेंगे ना तो हम लोग वहाँ पे बल्ब नहीं बनाने जाएंगे, वहाँ पे बल्ब का सिंबल हम लोग सिर्फ दे देते हैं। क्लास सिक्स में हम लोग इलेक्ट्रिकल सिंबल का नीड और एडवांटेजेस भी देखे थे कि उन सिंबल्स का ज़रूरत क्या है और उससे हमें क्या-क्या फ़ायदा होता है।
इस वाले टेबल में अलग अलग इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस का जो एक्चुअल शेप है वो भी दिखाया गया है और उसका जो सिंबल है वो भी दिखाया गया है। इन सिंबल्स का यूज आपको कहाँ पे आएगा, जब आप लोग इलेक्ट्रिकल सर्किट डायग्राम बनाएंगे तो वहाँ पे ये सारे सिंबल्स आपको यूज़ करने पड़ेंगे, तो आपको याद रखना पड़ेगा। जैसे कि ये सेल है, सेल के लिए हम लोग ऐसे दिखाते हैं, ये वाला सिंबल सेल का हो गया, इसका पॉजिटिव टर्मिनल इधर हो गया, इधर नेगेटिव टर्मिनल, और ये वाला जो डायग्राम हो गया ये हो गया बैटरी के लिए। बैटरी क्या होता है, बहुत सारे सेल्स मिलकर बैटरी बनाते हैं। तो इसमें आप देखिए लंबा लाइन छोटा लाइन लंबा लाइन छोटा लाइन, दो गो यहाँ पे है और इधर प्लस हो गया इधर माइनस हो गया। ये जो लंबा लाइन है ना इस साइड में प्लस होगा और ये जो छोटा लाइन है इस साइड में माइनस होता है, आपको ये याद रखना है। उसके बाद कनेक्टिंग वायर को हम लोग सिर्फ एक सिंपल लाइन से दिखाते हैं, जितना लंबा वायर हम लोग को चाहिए उतना लंबा हम लोग सिर्फ लाइन दे देंगे, बस सिंपल है। बल्ब या लैंप को इन दोनों सिंबल से दिखाया जाता है। अगर हमें बल्ब बनाना है, सर्किट डायग्राम के बीच में कहीं बल्ब आ गया तो हम लोग ऐसे करेंगे, ऐसे कर देंगे, बल्ब जैसा बल्ब का फिलामेंट बना देंगे और इसको गोल से घेर देंगे। ये हो गया बल्ब का सिंबल, सिंपल था। या तो हम लोग उससे भी सिंपल ऐसे बना सकते हैं, ऐसे लाएंगे वायर, इसको यहाँ बीच में क्रॉस कर देंगे और ये हो गया बल्ब का सिंबल, सिंपल था। उसके बाद इलेक्ट्रिक स्विच, स्विच को हम लोग ऐसे दिखाते हैं। अगर स्विच ऑफ है तो यहाँ पर वायर का एक टर्मिनल है, यहाँ पे वायर का दूसरा टर्मिनल है और ये हो गया स्विच। अगर ऑफ है तो ऐसा रहेगा, बीच में कनेक्शन नहीं रहेगा। अगर ऑन है तो ऐसा हो जाएगा, ये वायर का एक टर्मिनल, वायर का दूसरा टर्मिनल और स्विच ऐसे सट गया यहाँ पे आके, तो इसको हम लोग बोलेंगे ऑन पोजीशन। प्लग की का ये दोनों सिंबल है। अगर प्लग खुला हुआ है तो ऐसा सिंबल हम लोग ड्रॉ करेंगे और अगर प्लग लगा हुआ है तो हम लोग ऐसा सिंबल ड्रॉ करेंगे, बीच में सिर्फ एक डॉट है। उसके बाद एमीटर, एमीटर एक डिवाइस होता है जिससे हम लोग करंट को मेजर करते हैं, कितना करंट फ्लो हो रहा है वायर से। एमीटर का सिंबल ये है। हम लोग को सिंपली कैसे करना है, वायर का एक टर्मिनल बीच में गोल देना है, ए बना देना है और वायर का दूसरा टर्मिनल, ये हो गया एमीटर। इसका काम क्या होता है, करंट को मेजर करता है, आपको ये भी याद रखना है। उसके बाद है वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर का काम होता है वोल्टेज को मेजर करना। वोल्ट मीटर को भी हम लोग एमीटर के तरह ही दिखाते हैं, लेकिन ए के जगह पे हम लोग सिर्फ वी लिख देंगे। सिंपल डायग्राम है, ऐसे गोल करेंगे, बीच में वी लिख देंगे और ऐसे ऐसे दोनों टर्मिनल बना देंगे इसका, तो ये हो गया वोल्ट मीटर। उसके बाद रेसिस्टेंस वायर। रेसिस्टेंस का काम क्या होता है, करंट के फ्लो को घटाना। जैसे कि रास्ते में स्पीड ब्रेकर होता है ना, अगर हम लोग बाइक से जाते हैं या साइकिल से जाते हैं तो स्पीड ब्रेकर पे हमारा स्पीड ऑटोमेटिकली स्लो हो जाता है, हम लोग स्पीड को घटा देते हैं। तो ये जो है ना करंट का स्पीड ब्रेकर है, करंट को तेज़ी से आगे बढ़ने से रोकता है, करंट का फ्लो को घटाता है। और इसका सिंबल जो है ना ये हो गया कुछ इस तरीके से, स्पीड ब्रेकर की तरह ही है ना, बस इस तरीके से हम लोग इसका सिंबल बनाते हैं।
अब जो नेक्स्ट टॉपिक हमें पढ़ना है उसका टाइटल है heating effect of electric current. ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का। अभी तक जितना कुछ हम लोग पढ़े ना, सब क्लास सिक्स में हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ये नया टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ध्यान से पढ़िएगा और ऐसा नहीं कि आउट ऑफ रेंज चला जाए, अच्छे से इसको समझ के पढ़ना है क्योंकि एग्जाम में जो ज़्यादातर क्वेश्चन आता है इसी टॉपिक से आएगा। अब यहाँ पे बताया गया है it is common experience that when electric current flows through the filament of electric toaster. आप इलेक्ट्रिक टोस्टर देखे होंगे या हीटर तो देखे ही होंगे। जब उसमें करंट फ्लो होता है तो क्या होता है, उसमें जो वायर लगा होता है ना, फिलामेंट का जो वायर लगा होता है वो रेड हॉट हो, हो जाता है, लाल कलर का हो जाता है और बहुत गर्म हो जाता है। It follows that flow of elect flow of current can produce heat. इससे हमें क्या पता चलता है कि Electric Current के फ्लो होने से हीट जनरेट होता है। अगर किसी वायर में करंट फ्लो करेगा ना तो उस वो जो वायर है ना वो गर्म भी होगा। This is known as the heating effect of electric current और इसी इफेक्ट को हम लोग बोलते हैं heating effect of electric current. यहाँ पे शुरू में जूल्स लगाया गया है, Joule's heating effect of electric current. ऐसा इसीलिए यूज़ किया गया है क्योंकि जूल एक साइंटिस्ट का नाम था और ये जो हीटिंग इफेक्ट होता है ना करंट के कारण, इसके बारे में रिसर्च इन्हीं साइंटिस्ट ने किया था, तो इसको हम लोग Joule's heating effect of electric current बोलते हैं। यहाँ पे आगे बताया भी गया है कि जूल ने ना, ये जो जूल साइंटिस्ट थे उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए थे ताकि उनको पता चल सके कि किस किस फैक्टर पे किस किस फैक्टर पे डिपेंड करता है कि कितना हीट जनरेट होगा। और बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करने के बाद उनको पता चला कि हीट जो जनरेट होता है ना तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है और वही तीन फैक्टर यहाँ पे दिया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा सकता है। पहला फैक्टर क्या है, the strength of the current through the wire. मतलब एक वायर से जितना ज़्यादा करंट फ्लो करेगा ना उतना ज़्यादा हीट जनरेट होगा, उन्होंने एक्सपेरिमेंट से ये पता किया। दूसरा जो फैक्टर उन्होंने पता किया वो था the nature of the material and the length and thickness of the given wire. Wire जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं, जिस वायर से करंट फ्लो कर रहा है ना, उसका नेचर क्या है, वो किस मटेरियल से बना हुआ है और साथ ही साथ उसका लेंथ क्या है और उसका थिकनेस क्या है, यानी कि उसका लंबाई क्या है और उसका मोटाई क्या है, इस पे भी डिपेंड करता है कि कितना हीट जनरेट होगा। और जो तीसरा फैक्टर था वो था the time for which electric current flows through the given wire. मतलब अगर कोई इलेक्ट्रिक वायर है उसे कितना देर के लिए Electric Current पास किया जा रहा है उस पर भी डिपेंड करता है कि कितना हीट जनरेट होगा। अगर हम लोग ज़्यादा देर के लिए करंट पास करवाएंगे तो ज़्यादा हीट जनरेट होगा, कम समय के लिए करंट पास करवाएंगे तो कम हीट जनरेट होगा। यहाँ पे स्टार देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया गया है जिसमें कि हमें इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस के बारे में बताया गया है। इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस क्या होता है इसके बारे में हम आपको पहले ही बताए हैं। ये एक ऐसा प्रॉपर्टी है किसी भी कंडक्टर का जो कि Electric Current के फ्लो को कम करता है। अब ये जो स्टार है ना, इस वाले लाइन के लिए दिया गया है, सेकेंड पॉइंट के लिए, जिसमें क्या था, The nature of material, the length and thickness of given wire. मतलब ये जो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस है ना, वो इन्हीं तीनों चीज़ पे डिपेंड करता है कि वो जो मटेरियल है, जो तार है, किस चीज़ का बना हुआ है, उस तार का लंबाई क्या है और उस तार का मोटाई क्या है, और इन्हीं तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है किसी भी कंडक्टर का इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस। इसके बारे में डिटेल में हम लोग हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। बस यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस जो होता है वो किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। आपसे पूछा जाएगा तो आपको यही आंसर करना पड़ेगा कि material of the wire, length of the wire and thickness of the wire. Activity number 2 में हमें एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट दिया गया है जिससे कि हम लोग इलेक्ट्रिसिटी के कारण जो हीटिंग इफेक्ट जनरेट होता है उसको प्रैक्टिकली ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले तो हम लोग को इस वाले सर्किट डायग्राम के हिसाब से थोड़ा सा अरेंजमेंट करना पड़ेगा। हम लोग को एक बल्ब चाहिए, उसके लिए एक सेल चाहिए, उसके बाद स्विच चाहिए, कुछ कनेक्टिंग वायर्स हम लोग को चाहिए, उसके बाद दो आयरन का नेल्स चाहिए और एक नाइक्रोम का वायर चाहिए। सबको हम लोग इस तरीके से कनेक्ट करेंगे। उसके बाद जब हम लोग स्विच को ऑन करेंगे ना, तो हमें क्या देखने को मिलेगा वो पॉइंट नंबर 1 में बताया गया है। स्विच को ऑन करते ही यहाँ पे करंट का फ्लो स्टार्ट होगा, कुछ इस तरीके से करंट का फ्लो इस डायरेक्शन में होगा और उसके साथ साथ ये जो बल्ब होगा ना, ये ग्लो करने लगेगा। लेकिन इसके अलावा हमें एक और इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये जो नाइक्रोम का वायर है ना, ये गर्म होने लगेगा। और ये गर्म क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे करंट फ्लो कर रहा है। इसी करंट के कारण, इसी Electric Current के कारण ये जो नाइक्रोम का वायर है ये गर्म हो गया। अब एक चीज़ और नोटिस करने वाला है, नाइक्रोम का वायर जो है वो तो गर्म हो जाएगा, लेकिन ये जो कनेक्टिंग वायर्स हम लोग लगाए थे ना, ये सब गर्म नहीं होगा। इसका क्या रीज़न है? इसका रीज़न हम लोग पहले ही जान चुके हैं। जूल ने जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें उनको क्या पता चला था? उसमें उनको पता चला था कि किसी भी वायर का अगर रेसिस्टेंस ज़्यादा है, अगर वो करंट को फ्लो करने से रोक रहा है, तभी ही उसमें हीट जनरेट होगा। लेकिन ये जो कनेक्टिंग वायर्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं ना, इसका रेसिस्टेंस नेग्लिजिबल है, रेसिस्टेंस बहुत कम है, ये करंट को जाने से नहीं रोकता है, इसीलिए ये गर्म नहीं होता है। लेकिन ये जो नाइक्रोम का वायर है ये करंट को अच्छे से फ्लो करने से रोकता है, इसीलिए इसी कारण से ये जो होगा ये गर्म हो जाएगा और इसमें हमें हीटिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा। उसी तरीके से ये जो बल्ब है ना, इसमें भी हमें हीटिंग इफेक्ट देखने को मिल सकता है। डिपेंड करता है कि आप बल्ब कौन सा यूज़ कर रहे हो। हीटिंग इफेक्ट के साथ साथ बल्ब में एक और इफेक्ट हमें देखने को मिलेगा जो कि होगा lighting effect. Bulb light produce करेगा और वो किसके कारण हो रहा है? वो हो रहा है इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो के कारण। तो बल्ब का प्रॉपर्टी ही ये है कि वो लाइट को ज़्यादा जनरेट करता है और कम हीट जनरेट करता है, इसीलिए हम लोग को यहाँ पे हीटिंग ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पे नाइक्रोम का जो वायर था वो क्या कर रहा है, उसमें तो कोई ऐसा फिलामेंट नहीं लगा हुआ है जिससे वो लाइट प्रोड्यूस करे, तो जितना इलेक्ट्रिसिटी इससे फ्लो हो रहा है ना, जितना करंट फ्लो हो रहा है, सब हीट में ही कन्वर्ट हो जा रहा है। इसीलिए ये ज़्यादा हीट होगा लेकिन ये कम हीट होगा, लेकिन हीटिंग इफेक्ट हमें दोनों में देखने को मिल सकता है। दूसरे पॉइंट में हमें बताया गया है कि अगर हम लोग यहाँ पे इस वाले सप्लाई को चेंज करें, अगर हम लोग यहाँ पे एक सेल लगाए हुए हैं ना, अगर हम लोग यहाँ पे एक और सेल लगा दें या दो और सेल लगा दें तो क्या होगा, करंट का जो वैल्यू होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। पहले मान लेते हैं कि अगर टू यूनिट्स करंट जा रहा था तो अगर हम लोग इसको बढ़ा देंगे तो मान लेते हैं सिक्स यूनिट्स करंट जा रहा है। तो जब सिक्स यूनिट्स करंट जाएगा तो उसके कारण क्या इफेक्ट हमें देखने को मिलेगा, जब ज़्यादा करंट जाता है तो ज़्यादा हीटिंग इफेक्ट हम लोग को देखने को मिलता है। तो आप नाइक्रोम वायर का जब टेम्परेचर मेजर करेंगे तो आपको ज़्यादा टेम्परेचर मिलेगा। जितना चीज़ अभी हम बताएं सभी चीज़ यहाँ पे आपको इन दोनों पॉइंट्स में दिया गया है, आप इसको भी रीड कर लीजिएगा, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब जो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग को पढ़ना है उसका टाइटल है advantages and disadvantages of heating effect of current. जब भी किसी कंडक्टर से होकर करंट को फ्लो किया जाता है तो वहाँ पे हमें हीटिंग इफेक्ट देखने को मिलता है। तो इसका बहुत सारा एडवांटेजेस भी है, इसका फ़ायदा भी बहुत सारा है और इसका बहुत सारा नुकसान भी है, और उसी के बारे में यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं। इलेक्ट्रिसिटी के कारण जो हीटिंग इफेक्ट जनरेट होता है ना, इसका हमारे डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। हम लोग अपने डेली लाइफ में बहुत सारे डिवाइसेस यूज़ करते हैं, जैसे कि यहाँ पे डिवाइसेस का नाम भी दिया गया है, हीटर हो गया, गीज़र हो गया, इलेक्ट्रिक कैटल हो गया, इलेक्ट्रिक आयरन हो गया। जितना भी डिवाइसेस यहाँ पे दिया गया है सभी डिवाइसेस किस पे डिपेंड होते हैं, हीटिंग इफेक्ट पे डिपेंड होते हैं। बिजली के कारण जो हीटिंग इफेक्ट जनरेट होता है उसी पे डिपेंडेंट होते हैं। अगर हम लोग इन सभी डिवाइसेस में इलेक्ट्रिसिटी देंगे, बिजली देंगे और हीटिंग इफेक्ट जनरेट नहीं होगा तो क्या ये सब काम करेगा? हीटर काम करेगा क्या? गीज़र काम करेगा क्या? कोई भी डिवाइस काम नहीं करेगा अगर हीट जनरेट नहीं होगा बिजली के कारण। तो all these appliances contain a heating coil. जितना भी डिवाइसेस यहाँ पे हम लोग देखें ना, सभी में एक हीटिंग कॉइल होता है, वायर का एक कॉइल होता है जिसमें जब करंट सप्लाई किया जाता है ना तो वो गर्म हो जाता है, रेड हॉट हो जाता है। और ये जो वायर होता है ना जनरली नाइक्रोम का बना होता है। अभी हम लोग जो एक्सपेरिमेंट किए थे उसमें भी हम लोग नाइक्रोम का वायर ही यूज़ किए थे, क्योंकि नाइक्रोम का वायर का रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, वो करंट को फ्लो होने नहीं देता है और उसी के कारण उसमें हीटिंग इफेक्ट जनरेट हो जाता है। एक क्वेश्चन यहाँ पे आ सकता है कि एलिमेंट क्या होता है। तो अभी जितना भी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस हम लोग देखें ना जो कि heating effect of electric current पे काम करता है, उसमें जो हीटिंग के लिए हीटिंग कॉइल लगा होता है ना, जो कि जनरली नाइक्रोम के वायर का बना होता है, इसी नाइक्रोम के वायर को हम लोग एलिमेंट बोलते हैं। और इस एलिमेंट का काम क्या होता है, Electric Current जब भी सप्लाई होता है उसमें तो उसके कारण वो हीट जनरेट करने का काम करता है। आगे यहाँ पे इलेक्ट्रिक हीटर के बारे में बताया गया है कि वो काम कैसे करता है। इलेक्ट्रिक हीटर को हम लोग या तो खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं या तो रूम को हीट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो ये काम एग्जैक्टली कैसे करता है यहाँ पे बताया गया है। जैसे हम लोग इस वाले डिवाइस को ऑन करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा हीट जनरेट होने लगता है। और हीट जनरेट क्यों होता है, क्योंकि उसमें जो हीटिंग कॉइल लगा होता है ना वो गर्म होने लगता है उसमें करंट सप्लाई होने के कारण।
ये जो हीटिंग कॉइल होता है कैसा हो जाता है, रेड हॉट हो जाता है, जैसा कि यहाँ पे इस वाले फिगर में आपको दिखाया गया है। और उससे हम लोग को हीट एनर्जी मिलने लगता है, जिसको हम लोग प्रैक्टिकली किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इस वाले हीट एनर्जी से चाहे तो हम लोग अपने रूम को भी गर्म कर सकते हैं या इसमें हम लोग कुकिंग भी कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक हीटर के अलावा दो और डिवाइसेस का यहाँ पे फ़ोटो दिया गया है। यहाँ पे क्लियर फ़ोटो तो नहीं है, आप अपने बुक में देख लीजिएगा। ये वाला फ़ोटो है इलेक्ट्रिक आयरन का और ये वाला फ़ोटो है इमर्सन रड का। आयरन से तो हम लोग कपड़ा प्रेस करते हैं, आपको पता होगा। और ये जो फोटो है इमर्सन रड का है, इसको हम लोग बाल्टी में डाल के पानी डाल के पानी में डाल देते हैं और उसके बाद जब इसको इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करते हैं तो पानी गर्म हो जाता है। तो तीनों जो डिवाइस है तीनों एक ही तरीके से काम करता है। तीनों को इनपुट में इलेक्ट्रिकल एनर्जी ही चाहिए और आउटपुट में तीनों डिवाइस जो है क्या देता है, हीट एनर्जी हम लोग को देता है। Electric Current के हीटिंग इफेक्ट का हम लोग एक फ़ायदा तो देख लिए कि इससे हम लोग हीट एनर्जी को जनरेट कर सकते हैं और अपने हिसाब से उस वाले हीट एनर्जी को हम लोग किसी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इस वाले इफेक्ट का एक और फ़ायदा है, उससे हम लोग लाइटिंग इफेक्ट को भी जनरेट कर सकते हैं, जो कि आप इलेक्ट्रिक बल्ब में देखोगे। ये सब बल्ब नहीं, सी एफ एल या एल ई डी बल्ब में आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप 100 वाट्स वाला पुराना जो बल्ब आता था वो अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको हीटिंग इफेक्ट के कारण लाइट जनरेट होते हुए दिखेगा। वही चीज़ हमें यहाँ पे बताया गया है कि हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के कारण हम लोग इलेक्ट्रिक बल्ब्स को भी यूज़ कर सकते हैं, जिसका मेन मोटिव क्या होता है, लाइट एनर्जी को प्रोड्यूस करना। अब ये इलेक्ट्रिक बल्ब काम कैसे करता है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। जब हम लोग Electric Current को फ्लो करवाते हैं ना, तो उसमें एक मेटल का फिलामेंट होता है। बल्ब के अंदर आप देखेंगे कि एक टर्मिनल ऐसे आया, उसके बाद यहाँ पे फिलामेंट ऐसे लगा होता है, उसके बाद दूसरा टर्मिनल ऐसे करके निकलता है और वही दोनों ऐसे करके इनपुट बना होता है, बल्ब में कनेक्शन होता है जिससे हम लोग इनपुट देते हैं। तो ये वाला फिलामेंट जो होता है ना, जैसे इलेक्ट्रिक सप्लाई इसको मिलता है ये गर्म होता है और ये वाइट हॉट बन जाता है। वाइट हॉट कहने का मतलब क्या हुआ, वाइट कलर का हम लोग को दिखता है और हॉट हो जाता है, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और ये स्टार्ट इमिटिंग लाइट, यानी कि लाइट ये देने लगता है हम लोग को। तो यहाँ तक जितना भी एडवांटेजेस था heating effect of electric current का, सभी के बारे में हम लोग बात कर लिए। अब इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में हम लोग बात करेंगे कि इससे नुकसान क्या-क्या है। एग्जाम में अगर आपको एडवांटेजेस के बारे में बोला जाए कि आप एडवांटेजेस लिखिए, तो आप जितना सारा पॉइंट हम आपको बताएँ ना, उसी को छोटा-छोटा करके छोटा-छोटा लाइन में आपको अपने से एग्जाम में लिखना है। अगर डिसएडवांटेजेस के बारे में पूछा जाए तो अभी हम लोग उसको पढ़ेंगे, उसको भी छोटा-छोटा लाइन में कन्वर्ट करके आप एग्जाम में लिख सकते हैं। यहाँ पे लिखा है there are however some serious practical disadvantages of heating effect of current. कुछ बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेजेस है, बहुत ही बड़ा नुकसान है जो कि हम लोग को इस इफेक्ट के कारण देखने को मिलता है। When electricity is transmitted from generating stations to the consumer, the heat produced in the transmitting wire gets wasted as it is simply radiated into the atmosphere. Exactly होता क्या है, जब ट्रांसमिटिंग स्टेशन से जहाँ पे बिजली बनता है वहाँ से बिजली हमारे घर तक पहुँचता है ना, तो किस थ्रू आता है? वायर के थ्रू आता है। और वायर का कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस तो होगा ही। उस रेजिस्टेंस के कारण जितना बिजली यहाँ से निकलता है ना, उतना बिजली यहाँ तक नहीं पहुँच पाता है। कुछ इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो होता है वो हीट बन के इन्वायरमेंट में रेडिएट हो जाता है। तो वो एक तरीके का अनवांटेड लॉस हो गया जो कि हम लोग को नहीं चाहिए। और ये लॉस किस चीज़ का हुआ? इलेक्ट्रिकल एनर्जी का। We of course adopt ways and means to minimise this loss. और इस लॉस को कम करने के लिए बहुत सारे तरीके अपनाए जाते हैं, जिसके बारे में आपके सिलेबस में नहीं पढ़ना है, आपको हायर क्लासेस में इसके बारे में पढ़ना है। हीटिंग इफेक्ट से एक और नुकसान होता है जिसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। The heating effect of electric current also capable of breaking the insulation of different wirings और डिवाइसेस। अगर आप तार देखोगे ना तो तार के ऊपर एक इंसुलेशन लगा होता है, प्लास्टिक का एक कवर लगा होता है। तो अगर हीटिंग इफेक्ट के कारण ये कवर पिघल गया तो इसके कारण हमें नुकसान हो सकता है। हीटिंग, हीट जब जनरेट होता है तो इसके ऊपर का जो प्लास्टिक होता है ना वो पिघल जाता है और कभी-कभी हट जाता है, जिसके कारण शॉर्ट सर्किट हो सकता है और उसके कारण हमारे इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस डैमेज हो सकते हैं। यहाँ पे डू you know में इलेक्ट्रिक बल्ब में जो फिलामेंट होता है उसके बारे में तीन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ बताया गया है, इसको आपको याद रखना है। एग्जाम में अगर पूछा जाए तो आप इसको लिखिएगा। फिलामेंट किसको बोलते हैं? बल्ब में देखेंगे आप जो ग्लो करता है ना जो पार्ट, उसी को हम लोग फिलामेंट बोलते हैं। ये जो फिलामेंट होता है किस चीज़ का बना होता है? ये बना होता है टंगस्टन वायर का। टंगस्टन एक धातु का नाम है, एक मेटल का नाम है और इसी का ये फिलामेंट बना होता है। फिलामेंट के लिए टंगस्टन को ही क्यों यूज़ किया जाता है, इसका यहाँ पे तीन रीजंस दिया गया है। पहला रीजन तो ये है कि इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि ये जल्दी नहीं पिघलता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होगा ना तभी ये पिघलेगा, तो उस कारण से बल्ब जल्दी फ्यूज़ नहीं होता है। अगर कोई ऐसा यहाँ पे मेटल हम लोग लगा देते हैं जिसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता तो थोड़ा सा ज़्यादा हीट होता तो ये तुरंत टूट जाता और बल्ब फ्यूज़ हो जाता। दूसरा इसका रीज़न क्या है, जब इसे करंट पास करता है ना तो ये वाइट हॉट होता है। वाइट हॉट कहने का मतलब क्या हुआ कि वाइट कलर का हम लोग को लाइट देखने को मिलता है और हॉट होता है वो तो है ही। तो वाइट हॉट होने के कारण हम लोग को लाइट यहाँ पे अच्छा मिलता है। अगर ये रेड हॉट होता ना, लाल कलर का और गर्म हो जाता तो हम लोग को लाइट कम मिलता। तो दूसरा फ़ायदा इसका ये हो गया। और टंगस्टन यूज़ करने का तीसरा रीज़न ये है कि ये बहुत ही स्टेबल होता है और इसको यूज़ करने के बाद बल्ब का जो लाइफ होता है ना वो बहुत ही लंबा हम लोग को मिलता है। बल्ब बहुत दिन तक चलता है, जल्दी फ्यूज़ नहीं होता है। फाइनली इस चैप्टर का यहाँ तक के पोर्शन को हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। इसके बाद का जितना टॉपिक्स है उसको हम लोग आने वाले पार्ट्स में पढ़ लेंगे। ये चैप्टर अगर आपके सिलेबस में आपके एग्जाम में आएगा तो कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। इसका अगला पार्ट भी हम बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। इस क्लास में अगर आपका किसी भी टाइप का डाउट रह गया तो उसके लिए आप मुझे किसी भी स्टूडेंट ग्रुप में ज्वाइन होकर डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सभी स्टूडेंट ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको साइंस के किसी दूसरे चैप्टर का भी वीडियो देखना है तो PLAYLIST को ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए।
और इसके बाद वाले पार्ट को देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।